Express js क्या होता है उसके बारे में पूरा हम डीप डाइव करेंगे। तो Express js एक framework है जो कि node js पे बना हुआ है। अब आपने node js आपको पता नहीं है तो मैंने ऑलरेडी node js पे एक सीरीज़, एक crash course बनाया है, आप उसे देख सकते हैं, मैं लिंक डाल दूंगा। तो Express js क्या करता है? तो Express js जो है आपका वेब सर्वर्स और एपीआई को सिंप्लीफाई कर देता है। जो भी आपको ये सोचना नहीं पड़ता कि मुझे कैसे बनाना है, क्या बनाना है, एक framework के तहत आप उसको बनाएंगे तो काफ़ी आपका काम इजी हो जाएगा। जो भी Express js क्या कर रहा है, जो भी node js है उसकी कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाने का काम कर रहा है। मतलब आप जो भी वेब डेवलपमेंट में आपको एक्स्ट्रा फंक्शंस चाहिए वो आपको Express js से मिल जाते हैं। दूसरा, ये कोई ऐसा फिक्स रूल नहीं बना रहा है, जैसे यहाँ पे unopinionated approach to web development ये वाला यदि पॉइंट देखे तो ये ऐसा कोई अप्रोच नहीं बता रहा है आपको कि फिक्स रूल है, आप अपने मन मुताबिक चेंजेस करके पूरा framework बना सकते हैं। तो ये काफ़ी सिंपल है और काफ़ी मैच्योर्ड framework है, ये काफ़ी सालों से इसे यूज़ किया जा रहा है दोस्तों। तो इसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हुए हैं और कोई भी चीज़ जब मैच्योर्ड हो जाती है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में तो उसका काफ़ी हैवी यूज़ होने लगता है। ठीक है, इसका जो आ, एक बेस्ट मैं ये बोलूँगा कि ये एपीआई हैंडलिंग में H T T P request और रिस्पॉन्स का जो मेथड है उसके लिए ये क्लीन framework है। मतलब काफ़ी अच्छे से आप रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स को डिफाइन करके अकॉर्डिंगली आप अपना रिस्पॉन्स बना सकते हैं। इसमें आपको routing और middleware इंटीग्रेशन और रेंडरिंग, व्यू रेंडरिंग भी इसमें सपोर्टेड है। ठीक है, इससे आप राउट्स बना सकते हैं, अलग-अलग राउट्स पे आप उसको routing कर सकते हैं। इसका middleware आर्किटेक्चर काफ़ी मतलब बेस्ट है। आपको जब भी middleware लिखना होता है तो आप इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो ये बाकी जैसे टेम्पलेटिंग इंजन है उसके साथ काफ़ी अच्छे से इंटीग्रेट करता है। इसका इकोसिस्टम काफ़ी बड़ा है दोस्तों, इसमें थर्ड पार्टी इंटीग्रेशन और middleware जो जैसा मैंने आपको बताया काफ़ी अच्छे से हो सकता है। तो ये एक इसका सिंपल डेफिनेशन है कि एक ये framework है जो कि node js पे बेस्ड है। दोस्तों हम इसको अब इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के पहले हम इसका जो है express J S dot com पे जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको गेटिंग स्टार्टेड पूरा डॉक्यूमेंटेशन दिया हुआ है, गाइड दी हुई है। ठीक है, आप यहाँ पर जा कर के भी पूरा सारा कुछ इनका देख सकते हैं। तो इसको इंस्टॉल करना काफ़ी सिंपल है दोस्तों। आपको एक डायरेक्टरी बनाना है और आपको एन पी एम इनिट चलाना है उसे। तो मैं आपको ये प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें हम एक अपना डायरेक्टरी बनाएंगे जिसका नाम रहेगा my app, और उस डायरेक्टरी में हम जा कर के आ, उस डायरेक्टरी में हम जाएँगे और यहाँ पर जो है हम, ठीक है, यहाँ पे आने के बाद में अब हम जो है यहाँ पे क्या करेंगे, npm init, ठीक है। npm init करने से क्या होता है दोस्तों, npm init करने से एक प्रोजेक्ट बनता है और node js में। तो ये देखिए ये मेरा प्रोजेक्ट बन रहा है, मैं सारी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ जो है इसमें एक्सेप्ट कर लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। ये देखिए किस तरीके से आपका प्रोजेक्ट बना है, मैंने सब कुछ यस किया हुआ है, यहाँ पे यस कर देता हूँ। ये मेरा प्रोजेक्ट तैयार हो गया दोस्तों। अब मैं इसको क्या करूँगा, कोड में चालू करूँगा, वी एस कोड में इसको हम स्टार्ट करेंगे और आगे इसको कैसे इंस्टॉल करना है वो हम इसको देखेंगे। अब जैसे ही यहाँ पे वी एस कोड में स्टार्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर एक टर्मिनल ओपन कर लेना है दोस्तों। इस टर्मिनल से आप क्या करेंगे, आप जो भी पैकेज है यहाँ से इंस्टॉल करके देख सकते हैं। तो ये टर्मिनल जैसे मैंने ओपन किया, आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगा यहाँ पर। अब आप देखिए यहाँ पे पैकेज डॉट जेसन है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, npm install express, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या दिखाई देगा, नोड मॉड्यूल्स और एक package lock dot JSON file बनती हुई नज़र आएगी। देखिए ये बन गया यहाँ पे। अब इसको हम पैकेज डॉट जेसन में देखेंगे तो हमें इसका डिपेंडेंसीज जो है Express दिखाई पड़ रहा है। सो दोस्तों ये इस तरीके से आपको यहाँ पर ये बनाना है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर एक इंडेक्स डॉट जे एस फाइल बना लेंगे और इसमें जो यहाँ पर जो आपको इस पर जो कोड दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, यदि आप हेलो वर्ल्ड दिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, इसको हम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे। इसको एज इट इज़ कॉपी करके हम यहाँ पे आ जाएंगे और अपने इंडेक्स डॉट जे एस में इसको, इस कोड को पेस्ट कर देंगे। तो ये मैं आपको बताता हूँ कि ये एक्चुअली है क्या। ये जैसा हमने node js में एच टी टी पी मॉड्यूल बनाया था, सेम सिमिलर टर्म्स में यहाँ पे बना हुआ है। Express आप रिक्वायर कर लीजिए, उससे एक ऐप बनाइए, उसका पोर्ट 3000 दीजिए और उस ऐप पे अब जो भी आपको जैसे यूआरएल आपका रूट है तो क्या रिस्पॉन्स भेजना है, ये रिस्पॉन्स है, और उसको लिसन करना है कहाँ पे दोस्तों, जो भी हमारा पोर्ट है। तो अब हम इसको स्टार्ट कैसे करेंगे दोस्तों, इसको स्टार्ट करने के लिए आपको यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, नोड इंडेक्स डॉट जे एस। अब क्या होगा देखिए ये पोर्ट 3000 पे स्टार्ट हुआ है। अब हम इसको जो है लोकल होस्ट 3000 करके देखते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको ये हेलो वर्ल्ड दिखाई पड़ रहा है। तो ये बिल्कुल सिंपल इम्प्लीमेंटेशन है दोस्तों। इसमें हम और आगे बिल्कुल डीप डाइव करेंगे, आपको बिल्कुल सारा कुछ यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा, पूरे कॉन्सेप्ट्स हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले दोस्तों।
तो आप पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। दोस्तों अब हम इसमें जो है एक बेसिक routing कैसे काम करता है वो देख लेते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर जो है routing आ, मतलब काम करेगा, यानी कि जैसे गेट हो गया, आ, पोस्ट हो गया, तो वो सारा मैं आपको यहाँ पे आ, बताता हूँ दोस्तों। तो चलिए हम यहाँ पे एक इसमें जो है एक एक राउट ऐड करते हैं, जो कि जैसे अबाउट, मान लीजिए कोई मेरा वेबसाइट है उसमें अबाउट पेज है, तो ये अबाउट के लिए किस तरीके से काम करेगा। अब इसमें हमें इसे चेक करना है तो हम थंडर क्लाइंट का यूज़ करेंगे दोस्तों। यहाँ पर आप एक्सटेंशन में जाइए और थंडर क्लाइंट को जो है इंस्टॉल करिए। थंडर क्लाइंट क्या है? It's like a postman. यदि आपने पोस्टमैन यूज़ किया होगा एपीआई टेस्टिंग के लिए तो सिमिलर टर्म्स में हम यहाँ पे थंडर क्लाइंट को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जाइए थंडर क्लाइंट में और यहाँ पर आप न्यू रिक्वेस्ट बोलिए, ठीक है। आ, हम इसको जो है एक बार इसको रीस्टार्ट भी कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि हमने कुछ चेंजेस किए थे अभी। तो इसको यहाँ पर आप, ठीक है, इसको रीस्टार्ट करने के बाद अब हम यहाँ पे क्या रिक्वेस्ट देंगे, हम यहाँ पे गेट करेंगे लोकल होस्ट, जो भी हमारा लोकल होस्ट क्या है यहाँ पर यदि हम आ, हम यहाँ पे देखें तो ये हमारा एड्रेस है, इसको हम यहाँ कॉपी करके सीधा यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे दोस्तों, ठीक है। और अब यहाँ पे हमने क्या राउट बना बनाया है, अबाउट, तो यहाँ पे हम अबाउट टाइप करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या रिस्पॉन्स मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए रिस्पॉन्स क्या आ रहा है आपको, अबाउट पेज। हमने क्या डाला हुआ है यहाँ पे दोस्तों, यदि हम वी एस कोड में देखेंगे हमारा इंडेक्स डॉट में अबाउट पेज, ठीक है। तो ये एकदम सिंपल routing हुआ। उसी तरीके से आप कॉन्टैक्ट पेज, यूज़र पेज यहाँ पर बना सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर वो भी मैं आपको बना के दिखाता हूँ। ये बिल्कुल सिंपल वे है बनाने का। तो ये बेसिक routing हो गया आपका। तो इसको यदि हम यहाँ पे वापस से आ, टेस्ट करें, यहाँ पर हमारा क्या है, यूज़र्स है, तो सेंड करेंगे हम तो क्या आएगा, हमने यूज़र्स बनाया है क्या? हाँ, हमने यूज़र्स बनाया हुआ है और उसमें हमने यूज़र्स पेज रिक्वेस्ट डाला है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हमारा यूज़र्स है, ओके। हाँ, इसको जो है मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि जो भी चेंजेस करेंगे आप इसको आपको रीस्टार्ट करते रहना है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये देखिए यूज़र्स पेज। तो इस तरीके से ये मेरा बेसिक routing हुआ दोस्तों। दोस्तों हम यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, देखिए हमें आउटपुट आ रहा है। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से हमारा स्टैटिक एसेट्स यानी कोई इमेजेस है या और भी कुछ मेरा स्टैटिक फाइल्स है जो मैंने एक पब्लिक डायरेक्टरी में रखी हुई है, उसे हम किस तरीके से यहाँ पे एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है दोस्तों, यहाँ पर मैंने एक पब्लिक डायरेक्टरी बनाई हुई है और उसमें ये एक इमेज आपको दिख रहा है, ये इमेज मैंने कॉपी कर दिया है। तो ये इमेज मुझे चाहिए तो दोस्तों ये किस तरीके से मैं यहाँ पे लूँगा। तो यहाँ पर जो है दोस्तों, यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ कि इसको एंकर टैग मैं बनाता हूँ। यहाँ पर हम थोड़ा सा चेंजेस करते हैं। वो चेंजेस कुछ इस प्रकार से हैं कि मैं जो ये रिस्पॉन्स है इसको मैं चेंज कर देता हूँ दोस्तों, और इसको एक एच टी एम एल रिस्पॉन्स यहाँ पे मैं सेंड कोशिश करने की कोशिश करता हूँ, यानी ये वेलकम टू माय, और यहाँ पर देखिए मैंने एक एंकर टैग बनाया हुआ है और इस एंकर टैग में जो है मैं यहाँ पर इमेज का नाम जो है मेरा क्या है कॉटेज डॉट पी एन जी, मैं वो इमेज यहाँ पे उसको आ, बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं क्या लिखता हूँ, डॉट पी एन जी, ठीक है। अब इसको जो है मैं यहाँ से रिस्टार्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ से रिस्टार्ट किया। अब हम, हम हमारे सर्वर पे देखते हैं, इसको रिस्टार्ट करते हैं, हम रूट पे आ जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इमेज हमें नहीं दिख पड़ रहा है। तो इसको दिखाने के लिए दोस्तों हमें जो है एक स्टेटमेंट यूज़ करना पड़ेगा। अब वो कुछ इस तरीके से हमें डालना पड़ेगा कि हमारा जो ऐप है जिससे हमने ऐप बनाया है उसको हम क्या बोलेंगे, app dot use express dot static public, ये पब्लिक मेरा डायरेक्टरी है, तो इसको हम यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद हम इसको फिर से जो है रिस्टार्ट कर लेंगे दोस्तों, और यहाँ पर हम चेक करते हैं। अब इसको देखिए ये मेरा इमेज आ गया। सो इस तरीके से आप जो भी अपना स्टैटिक एसेट्स हैं वो with the help of this आप बता सकते हैं, आपका जो भी डायरेक्टरी जहाँ पे भी स्टैटिक, तो इस तरीके से आप बता सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम जो है ये देखेंगे कि किस तरीके से आप यूआरएल में से पैरामीटर एक्सट्रैक्ट करके अकॉर्डिंगली आप उसका रिस्पांस तैयार कर सकते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं यहाँ पे स्लैश यूज़र्स और उसका समझ लीजिए यूज़र का आईडी वन टू थ्री है, इस तरीके से डालता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये मुझे क्या मिल रहा है कि उसको कुछ मिल नहीं रहा है। तो इस तरीके का जो डायनामिक राउट हम कैसे तैयार कर सकते हैं with the help of ID. तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा दोस्तों, इसको जो है इसको बंद कर देता हूँ और एक नया आ, हमने राउट बनाया है जिसमें कि मैंने कोलन दे के आईडी दिया हुआ है। और अब इस आईडी को मुझे लेना है तो मैं किस तरीके से लूँगा, request dot params dot I D. तो मुझे ये जो आईडी है इसमें आ जाएगा और ये आईडी मैं यहाँ पर यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। तो अब हम देखते हैं, इसको सेव करते हैं। अब मान लीजिए मैं ये डालता हूँ तो देखिए यूज़र प्रोफाइल वन टू थ्री, तो उसने क्या किया, ये वाली जो है वैल्यूज़ निकाल लिया यूआरएल में से और उसको अकॉर्डिंगली उसने वहाँ पे शो किया। तो दोस्तों इस तरीके से आप डायनामिक राउट भी तैयार कर सकते हैं, पैरामीटर्स को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं यूआरएल से with the help of colon. दोस्तों यहाँ पर आप आप देखिए कि किस तरीके से मेरे सारे राउट्स जो है यहाँ पे एक के नीचे एक लिखे जा रहे हैं। अब इस मेथड से प्रॉब्लम क्या है कि मान लीजिए मेरे पास बहुत बड़ा एप्लीकेशन है ई कॉमर्स का, तो मुझे कोड को सेपरेट करना मुश्किल हो जाएगा, मतलब मुझे समझ नहीं आएगा कि कौन सा कोड जो है किसके लिए लिखा गया है। सो यहाँ पर ये एक समस्या नोड में हमें node js में पाई गई है। तो Express उसका सॉल्यूशन हमें कैसे देता है? तो Express से हम क्या कर सकते हैं दोस्तों कि हमारा जो भी आ, कोड है, जो भी routing हो रही है, उसको हम मॉड्यूलर वे में कर सकते हैं। तो वो कैसे कर सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए हम एक नया आ, फाइल बनाते हैं और उसका नाम देते हैं ऐप डॉट जे एस, ठीक है। ये मान लीजिए कि मेरा ई कॉमर्स एप्लीकेशन है और हम एक राउट नाम से एक फोल्डर बनाते हैं, ठीक है। और इसमें हम जो भी आ, हमारा कोड है वहाँ ये सब मॉड्यूलरिटी जो है हम यहाँ पे लाएंगे। तो ऐप डॉट जे एस मेरा किस तरीके से दिखेगा दोस्तों? तो मेरा ये ऐप डॉट जे एस जैसा कि मैंने बताया आपको ई कॉमर्स एप्लीकेशन है जिसमें कि मेरा Express रिक्वायर किया है, ऐप बनाया है और बाकी सेम एज it is जो मैं पहले कर रहा था वही है। और यहाँ पे हमने सर्वर को स्टार्ट किया हुआ है। तो ये बिल्कुल सिंपल हमारा जो जैसे पहले था वैसे ही है, खाली हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, प्रोडक्ट और ऑथेंटिकेशन अलग कर रहे हैं और कार्ट अलग कर रहे हैं। अब इसको जो है हम किस तरीके से मॉड्यूलर वे में बनाएंगे वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर राउट के नीचे आप क्या करेंगे, एक प्रोडक्ट डॉट जे एस फाइल बना लेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको क्या दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि Router की हेल्प से आप किस तरीके से इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पर भी हम Express को रिक्वायर करेंगे और उससे एक Router बनाएंगे।
ठीक है। और इस Router में अब हम बताएंगे कि जैसे हमारा गेट है तो यहाँ पे सारे प्रोडक्ट्स आ जाएंगे, उसके बाद में आईडी है तो पर्टिकुलर आईडी, और इसको हम एक्सपोर्ट कर देंगे। और यहाँ पर जाकर के दोस्तों हम क्या कर लेंगे, ये प्रोडक्ट जो है अब इसको फॉर the timing यहाँ पे जो है मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पर आकर के मैं इसको इंपोर्ट कर लूँगा। किस तरीके से इंपोर्ट करूँगा, तो यहाँ पे देखिए मैं राउट को जो है इंपोर्ट कर रहा हूँ यहाँ पे दोस्तों। तो यहाँ पर जो है मैंने ये रिक्वायर किया राउट्स के अंदर मेरा प्रोडक्ट डॉट जे एस है, ये प्रोडक्ट डॉट जे एस, इसको रीनेम कर देते हैं प्रोडक्ट डॉट जे एस, ठीक है। तो ये पाथ मेरा सही है बिल्कुल। अब यहाँ पे मैंने क्या कर दिया इसको प्रोडक्ट डॉट Router. अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं इन राउट्स को किस तरीके से यूज़ करूँगा, तो यहाँ पर जो है मैं कुछ इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे राउट्स को यूज़ राउट्स किस तरीके से करूँगा, यहाँ पे मेरा ऐप डॉट यूज़, ठीक है, यहाँ पे मेरा ये है तो ये होम राउट Router रहेगा, ठीक है। अब ये मेरा ऐप डॉट यूज़, तो ये क्या है मेरा स्लैश प्रोडक्ट्स कॉमा, यहाँ पर मैं ये ऊपर जो प्रोडक्ट्स Router बनाया है उसको डाल दूंगा, ठीक है। और बाकी जो है मैं यहाँ से सारा कुछ अभी मुझे नहीं चाहिए। तो मैं आपको यहाँ पे क्या दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारा कोड जो है अब मॉड्यूलर वे में बनता हुआ चला जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे ये Router की हेल्प से हमने क्या किया है, यहाँ पे ये मेरा होम Router में होम जो है इसको बना सकता हूँ और ये प्रोडक्ट्स Router. तो अभी मैंने क्या किया है, ये प्रोडक्ट्स जो Router है ये कहाँ बना है मेरा, यहाँ पर ये। तो यहाँ से मुझे क्या मिल रहा है, ये दो चीज़ें मिल रही है, ठीक है। तो ये इस तरीके से अब जैसे मेरे पास कार्ट है तो कार्ट को मैं कैसे लूँगा, ऐप डॉट यूज़ यहाँ पे स्लैश कार्ट, उसके बाद में यहाँ पर कॉमा दे करके मैं कार्ट Router यहाँ पे कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो है मैं सिमिलर टर्म्स में जो यहाँ पे किया है वही यहाँ पे मैं कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो है मुझे एक फाइल बनानी पड़ेगी जिसका नाम रहेगा कार्ट, ठीक है। तो मैं इसका कार्ट नाम दे देता हूँ, कार्ट डॉट जे एस। अब कार्ट डॉट जे एस में मैं क्या डालूँगा दोस्तों, कार्ट जैसे मैंने प्रोडक्ट डॉट जे एस में चीज़ें डाली हुई है, सिमिलर टर्म्स में मैं यहाँ पे जो है कार्ट डॉट जे एस कुछ इस तरीके से बनाऊंगा। यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया हुआ है, Express को लिया हुआ है, फिर Router बनाया है, फिर सारे जो पाथ है वो मैंने यहाँ पे सेट किए है। अब मुझे कुछ डिलीट करना है, पुट करना है, तो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ और इसको इस तरीके से मैं दे सकता हूँ। तो अभी आप देखिए किस तरीके से ये मेरा कार्ट भी तैयार हो गया, मेरा प्रोडक्ट्स तैयार हो गया। तो अब पहले जो कोड दिख रहा था वो आपको कुछ इस तरीके से दिख रहा था, मतलब ये अब देखिए ये कोड बिल्कुल मॉड्यूलर हो गया है और आपको समझ में भी आ रहा है कि कौन सा जो चीज़ है वो कहाँ पर है। दोस्तों यहाँ पर हम होम Router और बाकी जो है ऑथेंटिकेशन जो है उसको बना लेते हैं। तो वो किस तरीके से हम बनाएंगे, तो यहाँ पर जो है राउट्स में मैं क्या करूँगा, होम डॉट जे एस कर दूँगा, ठीक है। और होम डॉट जे एस में मैं कुछ इस तरीके से मेरा जो कोड है, मैं इसमें अबाउट पेज और कॉन्टैक्ट पेज भी डाल रहा हूँ, तो ये रहेगा। और इसको हमने यहाँ पे already const home router equals to require dot routes slash home, ठीक है। उसी टर्म्स में मेरा जो है ऑथेंटिकेशन रहेगा दोस्तों। तो यहाँ पर मैं एक ऑथ डॉट जे एस फाइल बना लूँगा और इसमें भी मैं उसका सारा जो है Express लेकर के फिर Router बनाऊंगा और फिर Router से ये जो भी मेरे जो भी लॉगिन लॉगआउट जो भी पेजेस है वो उसको बनाऊंगा। और यहाँ पर मैं उसको वापस से क्या कर लूँगा, auth router equal to require, और यहाँ पर जो है मैं राउट से मेरा ऑथ ले लूँगा और यहाँ पे जो है app dot use auth comma auth router. उसके बाद ये मेरा पूरा जो है ये निकल जाएगा कोड। तो अब आप देखिए ये कितना सिंपल और मतलब इजी टू रीड है कोड। यहाँ पे सारा कुछ समझ में आ रहा है कि मेरा ये पाथ है तो होम Router में जाएगा, ये पाथ है तो यहाँ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों इसको हम बना सकते हैं। ये यही बेनिफिट है Router का कि किस तरीके से मेरा कोड जो है मॉड्यूलर हो गया। इसमें और भी हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे प्रीफिक्स कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसको सबसे पहले जो है हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे चेक करने के लिए मेरे को क्या देना पड़ेगा, node app dot J S, ठीक है। जैसे ही मैंने यहाँ स्टार्ट किया, अब जो है हम सारे यहाँ पर जो है रूट, प्रोडक्ट्स, कार्ट और ऑथ यहाँ पर हम चला के देखते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए welcome to the home page. अब यहाँ पे स्लैश प्रोडक्ट्स में जाते हैं, वेलकम ये प्रोडक्ट का आ गया। उसके बाद में कार्ट, कार्ट को क्यों नहीं आया भाई, वंस अगेन हम कार्ट को देखते हैं। दोस्तों हमने कार्ट में पोस्ट, डिलीट और ये सब लगाया हुआ है, तो इसको हमें जो है इससे चेक करना पड़ेगा। तो हम इससे चेक करते हैं, न्यू रिक्वेस्ट करते हैं, ठीक है। आ, यहाँ जाते हैं और इसको जो है हम कार्ट करते हैं और पोस्ट करते हैं। देखिए item added to the cart आ गया। यहाँ पर पुट करते हैं। पुट में हमने क्या लिखा हुआ है वो देखिए, आईडी के साथ में है। तो यहाँ पर हमें जो है आईडी स्लैश वन टू थ्री डालना पड़ेगा। तो ये आईडी हम डाल देते हैं। तो देखिए ये वन टू थ्री आ गया। उसके बाद हमने यहाँ पे क्या डाला हुआ है, डिलीट। तो डिलीट को भी हम चेक कर लेते हैं, डिलीट, ठीक है। तो देखिए यहाँ से ये कार्ड पूरा हमारा काम कर रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ये जहाँ पे भी आपने पोस्ट, पुट और डिलीट लगाया तो वो इससे चेक करिए, गेट आपको ब्राउज़र से चेक हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने किस तरीके से यहाँ पर जो है एक मॉड्यूलर कोड बनाया, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Router यूज़ करने से आपको क्या बेनिफिट हो रहा है। अब हम देखते हैं कि इसमें प्रीफिक्स लगा के कैसे काम करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे कि सिनेरियो पहले मैं बना लेता हूँ। मान लीजिए मेरा एपीआई स्लैश यूज़र्स है, उसके बाद मेरा एपीआई स्लैश ऑर्डर्स है, फिर सेम वे में मेरा एपीआई स्लैश कैटेगरीज है। ठीक है, इस तरीके से मेरा यूआरएल बन रहा है। तो अब ये मैं किस तरीके से बनाऊंगा, तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं एक Router वापस से एक बना लूँगा। तो यहाँ पर हम एक, एक एपीआई Router बना लेंगे। ठीक है, मैं इस सिनेरियो को बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं जो है एक एपीआई Router, देखिए इस तरीके से एक ये Router बना लेता हूँ यहाँ पे एपीआई Router. ठीक है, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मेरा जो भी यूज़र्स है, ऑर्डर और कैटेगरीज है, उसको मैं बना लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं उसको किस तरीके से बनाऊँगा, ये इस तरीके से मेरा यूज़र्स आएगा। ठीक है, और ये मेरा ऑर्डर्स और कैटेगरीज भी कुछ इस तरीके से आएंगे। ठीक है, अब मुझे क्या करना है दोस्तों, इसको ये कॉमन है इनका पाथ, तो इसको मैं कैसे बनाऊंगा, यहाँ पर मैं माउंट कैसे करूँगा कॉमन पाथ से। तो यहाँ पर आप जो है कुछ इस तरीके से यूज़ करेंगे, A P I dot use slash A P I comma A P I router. हमने क्या किया यहाँ पर एपीआई Router ये बनाया। ठीक है, और इस एपीआई Router में हमने यूज़र्स, ऑर्डर्स और ये दे दिए। तो यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, अब ये मैंने प्रीफिक्स यहाँ पे ऐड कर दिया। ठीक है, आपको दिख रहा है यहाँ पे प्रीफिक्स। अब हम इसको चेक करते हैं, मान लीजिए यूज़र्स हमें चेक करना है, तो कैसे हम चेक करेंगे, इसको हम रीस्टार्ट करते हैं। ठीक है, वापस से अपने यहाँ पर आ जाते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, गेट यूज़र्स, हमें यहाँ पे पार्ट डालना पड़ेगा एपीआई स्लैश यूज़र्स। देखिए क्या होता है, देखिए लिस्ट ऑफ यूज़र्स आ गया। उसी प्रकार से यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ऑर्डर्स, लिस्ट ऑफ ऑर्डर्स, और उसी प्रकार से मेरा क्या हो गया, कैटेगरीज, लिस्ट ऑफ कैटेगरीज। तो दोस्तों यहाँ पे देखा आपने कि किस तरीके से मैंने यहाँ पर जो है प्रीफिक्स ऐड किया हुआ है बाय यूजिंग द Router. तो इससे आप प्रीफिक्स भी ऐड कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पर हम Router को जो है Middleware के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अब Middleware क्या होता है दोस्तों, जब भी कोई रिक्वेस्ट आती है और वो रिक्वेस्ट जो है Middleware पाइपलाइन से पास होकर के अपने डेस्टिनेशन की तरफ जाती है। मान लीजिए कि ये इसका रिक्वेस्ट आया, अब ये यूज़र्स का लिस्ट मांग रहा है, बट जो भी मांग रहा है मान लीजिए वो यूज़र ऑथेंटिक है या नहीं है ये हमें पता करना है। तो इस रिक्वेस्ट को हमें पास करना पड़ेगा ऑथेंटिकेशन Middleware से, और फिर उसके बाद जो है बाकी की प्रोसेस होगी। तो Middleware आप एक ये समझ लीजिए कि कोई रिक्वेस्ट आ रही है, बीच में मैं कोई उसका टास्क डाल रहा हूँ और चेक कर रहा हूँ, यदि वो टास्क सक्सेसफुल होता है तो वो आगे बढ़ेगा, अदरवाइज वो वहीं पे रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए Router में किस तरीके से हम Middleware लगाते हैं। तो मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ पे यहाँ पे दो Middleware है, मेरे पास एक ऑथेंटिकेशन का Middleware फंक्शन है। जैसे मान लीजिए मैं एक ऑथेंटिकेशन का Middleware फंक्शन यहाँ पे लिखता हूँ, वो कुछ इस तरीके से रहेगा। ये मेरा ऑथेंटिकेशन का Middleware है, ठीक है। ये ये देखिए ऑथेंटिकेशन Middleware है, इसमें मैंने रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स लिया और ये रिक्वेस्ट में से चेक किया, यदि ऑथेंटिकेटेड है तो मैंने कंसोल पे या जो भी मेरा लॉजिक है मैंने यहाँ पे लगा दिया और नेक्स्ट नेक्स्ट मतलब वो आगे बढ़ जाएगा, अदरवाइज यहाँ पे नेक्स्ट नहीं लिखेंगे तो वो वहीं रुक जाएगा, ठीक है। और अदरवाइज नहीं है तो ये होगा। उसी प्रकार से ये जो रिक्वेस्ट आ रही है इसको हम लॉग लॉग भी करते हैं, मतलब ये देखने के लिए कि ये जो भी एप्लीकेशन है मेरा कौन यूज़ कर रहा है, बाद में हम लॉग से पता कर सकते हैं कि कौन यूज़ कर रहा है कौन नहीं यूज़ कर रहा है। तो लॉग्स बनाना भी इम्पोर्टेंट होता है। तो ये मेरा एक मान लीजिए कि लॉगिंग Middleware है, ये मेरे पास दो Middleware है, एक मेरा ये ऑथेंटिकेशन वाला Middleware है और दूसरा मेरा लॉगिंग, यानी हर एक रिक्वेस्ट को मैं लॉग भी कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये रिक्वेस्ट आई, उसके बाद यहाँ पे मैंने नेक्स्ट डाला, ठीक है। अब ये दो Middleware को मुझे जो है कैसे इंजेक्ट करूँगा यहाँ पे Router में। अब जैसे यहाँ पे मान लीजिए कि मेरा यूजर्स है, ठीक है। अब यूजर्स में मैं ऑथेंटिकेट Middleware में मुझे डालना है, तो मैं किस तरीके से इसको डालूंगा, यहाँ पर सिंपली आप इसका ऑथेंटिकेट Middleware डाल दीजिए, यहाँ पे आपका जो है हो जाएगा। अब इसको जो है हम चेक करते हैं, वापस से चालू करते हैं। अब हम क्या करते हैं दोस्तों, अब हम स्लैश यूजर्स पे जाते हैं और देखते हैं कि ये दो Middleware बीच में जो हमने डाले हैं ये रन होते हैं क्या, ठीक है। तो हम आ जाते हैं यहाँ पर अपने ब्राउज़र पे और इसको रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे क्या बोलते हैं, स्लैश यूज़र्स।
ठीक है, ये कैनॉट गेट यूज़र्स बोल रहा है, तो एक बार चेक कर लेते कि हमने वापस से सही लगाया है क्या। स्लैश यूज़र्स है और हम यहाँ पे स्लैश यूज़र्स, हम एपीआई लगाना भूल गए वहाँ पे, तो यहाँ पर आपको क्या लगाना पड़ेगा, एपीआई स्लैश यूज़र्स। अब देखिए ऑथेंटिकेशन इज नॉट डिफाइंड, और यहाँ पे कंसोल पे देखिए क्या मैसेज आ रहा है, check authentication is not defined. तो आपका ये चेक ऑथेंटिकेशन जो है ये डिफाइंड नहीं है, इसको चेक ऑथेंटिकेशन कहाँ लिख दिया मैंने, इसको चेक करते हैं। हाँ, ये वाली मेथड हमने डिफाइन नहीं करी है, तो इसको जो है ऑथेंटिकेशन को अब अभी के लिए मैं ट्रू कर देता हूँ। ठीक है, और अब हम चेक करते हैं, अब देखते हैं क्या होता है। देखिए लिस्ट ऑफ यूजर्स आया। अब यहाँ पर जो है कंसोल में क्या रन हुआ, देखिए यूजर इज ऑथेंटिकेटेड, यानी ये वाला फंक्शन आपका रन हुआ है, इसलिए ये यूजर इज ऑथेंटिकेटेड आया। तो दोस्तों यहाँ पे देखा आपने किस तरीके से मैंने एक Middleware बनाया और उस Middleware को उस राउट में इंजेक्ट किया, यानी ये वाले राउट में मैंने इसको इंजेक्ट किया। अब दोस्तों एक से ज़्यादा यानी मेरे दो Middleware बने हुए हैं, ये एक Middleware ये बना हुआ है, ये दूसरा Middleware है, एक से ज़्यादा Middleware है, उसे मुझे इंजेक्ट करना है तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर सिंपली आप ऑर्डर्स, जैसे ऑर्डर्स है मेरा, यहाँ पे आप एरे में जो है दोनों Middleware आप बता सकते हैं। तो ये पहला वाला मेरा इसको रन करना चाहिए, ऑथेंटिकेशन चेक करना चाहिए। दूसरा वाला जो है मेरा क्या करना चाहिए इसने, ये वाला। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि नोड जे आपका Express जो है काफ़ी अच्छा है Middleware लिखने के लिए, तो इस तरीके से आप Middleware इसमें लिख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर भी मैंने आपको दो Middleware लिख के बताए हैं। अब हम इनको चेक करते हैं। अब हम क्या करते हैं, ऑर्डर्स चेक करते हैं। ठीक है, तो यहाँ जाऊँगा मैं और यहाँ पे क्या बोलूँगा, ऑर्डर्स, लिस्ट ऑफ ऑर्डर्स आया। अब यहाँ पे देखिए मेरे पहला यूज़र इज ऑथेंटिकेटेड वाला मेरा जो है आ, ये रन हुआ, उसके बाद मेरा ये, ये रन हुआ। सो दोस्तों इस तरीके से आप Express की मदद से आप पूरा यूज़र का पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले सकते हैं। ये चेक कर सकते हैं कि यूज़र जो भी रिक्वेस्ट भेज रहा है वो ऑथेंटिक है नहीं है।
सारा कुछ लॉजिक आप यहाँ पे लिख करके रख सकते हैं, अपने routing में उसको लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने देखा कि Router मॉड्यूल से आप क्या-क्या कर सकते हैं। Router मॉड्यूल से मैं वापस समरी कर देता हूँ। Router मॉड्यूल से आप अपना कोड जो है मॉड्यूलर और बिल्कुल अलग-अलग मॉड्यूल्स में डाल के उसको अच्छा कर सकते हैं ताकि सेपरेशन ऑफ कोड हो जाए, ठीक है, कोड रीयूजेबिलिटी आ जाए इसमें। तो ये इस तरीके से ये पूरा हमने ये देखा। उसके बाद प्रीफिक्स बना सकते हैं, तो प्रीफिक्स भी हमने देखा। उसके बाद हम Router के साथ-साथ हम Middleware फंक्शन भी उसमें डाल सकते हैं इस तरीके से। तो दोस्तों ये था Router मॉड्यूल के बारे में। दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ा सा टेम्पलेट इंजन के बारे में बात कर लेते हैं, ये क्या होता है। तो दोस्तों आपने ये देखा होगा कि सर्वर से जब भी हमें डायनामिक एचटीएमएल कंटेंट चाहिए तो वो हम with the help of templates बना सकते हैं Express में। तो इसमें दोस्तों कितने टाइप की टेम्पलेट्स अवेलेबल है, इसमें अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की टेम्पलेट अवेलेबल है। तो टेम्पलेट का बेसिक, बेसिक फंक्शन क्या है दोस्तों? बेसिक ये है कि आपका जो एचटीएमएल है वो डायनामिकली जनरेट हो रहा है और जनरेट होके सर्वर से आपको मिल रहा है, ठीक है। सो इससे क्या हो रहा है कि आप पूरा जो स्ट्रक्चर है वेब, वेब का, यानी आपकी वेबसाइट का, वो पूरा आ, बना सकते हैं। एक तो उसमें स्टैटिक पार्ट रहेगा और दूसरा डायनामिक पार्ट रहेगा। तो सर्वर क्या करेगा, आपको पूरा स्ट्रक्चर बना के दे देगा। तो इसमें चार टाइप की टेम्पलेट पॉसिबल होती है दोस्तों। तो यहाँ पर हम चारों तो नहीं देखेंगे, एक ही देखेंगे। तो सबसे पहला EJS है, फिर पग है और फिर मुस्टैच है। तो हम यहाँ पे EJS यानी एम्बेडेड जावास्क्रिप्ट को देख लेंगे। और पग को पहले जो है जेड बोल, भी बोला जाता था, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक ही टेम्पलेट मैं आपको करके बताता हूँ दोस्तों। तो अब आप सवाल करेंगे सर ये HTML टेम्पलेट का यहाँ पे क्या यूज़ है, मतलब Front-end फ्रेमवर्क्स इतने अवेलेबल है, जैसे आप व्यू ले लो, एंगुलर ले लो, और भी स्वेल्ट, स्वेल्ट किट ले लो, तो इतने सारे Front-end फ्रेमवर्क्स है, उससे तो हम सारा कुछ अपना बना सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बात ये आ रही है कि ये टेम्पलेट इंजन जो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वो लाइट वेट है। आ रही बात समझ में? It's a light weight जो हम यूज़ करते हैं। आपका जो भी framework की बात कर रहे हो आप, एंगुलर, ये जितने भी फ्रेमवर्क्स हैं वो कॉम्प्लेक्स आपका जितना भी स्टेट मैनेजमेंट तैयार करना है आपका क्लाइंट साइड पे, वो सारे चीज़ें हम उसमें कर सकते हैं। मतलब मैं ये बोलना चाहता हूँ कि उनका यूज़ केस भी है, बट वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स यूज़ केस के लिए आप उसको यूज़ कर सकते हैं। यदि मुझे सिंपली कुछ व्यू दिखाना है, लेट से फॉर एग्जांपल मेरा, मैंने कुछ ऑर्डर्स भेजे, ऑर्डर्स के लिए क्वेरी में भेजा और यूआरएल भेजा और मेरे को सिंपल एक व्यू चाहिए, तो मैं यहाँ से देख सकता हूँ। ओके, सो उनका एक अलग, यानी बाकी जो फ्रेमवर्क्स है उनका एक अलग यूज़ केस है, इसका एक अलग। तो in order to make this as a simple एक, और ये सर्वर साइड रेंडर्ड है, यानी आपको एसईओ पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको ये अच्छा है। अब आप फिर से सवाल करेंगे कि क्या एसईओ उसमें नहीं होता, उसमें भी होता है दोस्तों, बट ये आप समझ के चलिए कि सिंपल एसईओ रिलेटेड आपको डायनामिक डायनामिकली HTML कंटेंट चाहिए तो आप टेम्पलेट्स को यूज़ कर सकते हो। तो चलिए इसको देखते हैं कि कैसे हम बनाएंगे। दोस्तों ये मेरा इंडेक्स फाइल में मैं वापस आ गया हूँ और यहाँ पर हम, हम इसको इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे। तो ये इंडेक्स फाइल अभी मेरा कैसा दिख रहा है आपको, यदि मैं node index dot J S करूँ तो क्या है यहाँ पर देखिए, ये हेलो वर्ल्ड जो है मुझे दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पे आप यदि इसको, ये हेलो वर्ल्ड मुझे दिख रहा है, ठीक है। अब मैं इसमें जो है इंस्टॉल करता हूँ EJS। तो मुझे इंस्टॉल करने के लिए एक पैकेज रहेगा, चाहिए रहेगा npm install EJS, इसको हम इंस्टॉल कर लेंगे तो पैकेज जेसन में इसकी एंट्री आ जाएगी। और अब हम यहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम जो है आ, इसके अंदर एक डेटा, इसको हटा देते हैं, एक डेटा बनाते हैं और डेटा के साथ साथ इसको रेंडर भी करते हैं। तो वो कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे देखिए मैं किस तरीके से आप एक डेटा बना रहा हूँ। डेटा में मैं क्या डाला, हेलो Express विथ डेटा के अंदर मैंने एक मैसेज नाम का की बनाया और उसको जो है वैल्यू दिया, मतलब एक डेटा मेरा ऑब्जेक्ट है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये रेस डॉट रेंडर, ठीक है, इंडेक्स, ये index dot E J S file मैं बनाऊंगा और उसके साथ ये मेरा डेटा है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक व्यूज़ नाम का मेरा एक फोल्डर रहेगा, ठीक है, ये व्यूज़ नाम का फोल्डर है। अब इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, इंडेक्स डॉट EJS नाम का एक फाइल बनाता हूँ और इस फाइल में जो है मैं ये स्ट्रक्चर कुछ इसका इस तरीके से रहेगा। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, डेटा डॉट मैसेज जो मैंने अभी यहाँ पे बनाया है, ये आपको दिख रहा है, ये डेटा डॉट मैसेज, ये वाला जो है वैल्यू वहाँ पे मैं डायनामिकली डाल दूंगा। तो मैंने क्या किया यहाँ पे देखिए, ये इंजन जो है, अब इंजन कैसे यूज़ करना है उसको भी हमने अभी बताया नहीं है। तो यहाँ से हम आ, यहाँ पर उसको बता देंगे कि कौन सा इंजन हमें यूज़ करना है। जैसा कि मैंने बताया यहाँ पर पग है, EJS है, मुस्टैच है, तो हम view engine जो है सेट कर रहे हैं इसमें। EJS देखिए सेट किए यहाँ पर, और अब जो है ये सेट हो गया। उसके बाद में यहाँ पर जो है डेटा मेरा इस तरीके से, और ये रेंडर कर रहा है मेरी इंडेक्स को, ठीक है। उसमें ये डेटा जो इसने यहाँ पे बनाया वो डाल रहा है। अब मैं इसको रन करता हूँ यहाँ पे node index dot J S, ठीक है। अब हम इसको देखते हैं, देखिए हेलो Express विथ EJS, ये आपको पूरा, यदि आप इसको इंस्पेक्ट करेंगे तो पूरा जो है आपको बाकायदा यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट मिल, आपको मिल रहा है, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से सर्वर ने आपको डॉक्यूमेंट डायनामिकली बना के भेजा है with the help of EJS। दोस्तों एक और एग्जांपल हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। एक जैसे यूज़र का प्रोफाइल मुझे चाहिए तो वो किस तरीके से मैं लूँगा, इसमें थोड़ा मैं कंडीशंस और लूप भी लगाता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर जो आपको डेटा दिख रहा है वो डेटा कुछ आ, इस तरीके से रहेगा जिसमें कि मैं यूज़र का ईमेल आईडी और उसके हॉबीज़ वगैरह सारा कुछ यहाँ पे मैं डाल के दिखाता हूँ। तो डेटा जो है वो आ, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको किस तरीके से रहेगा। तो ये मैं डेटा लेता हूँ और उसका रेंडर भी मैं यहाँ पे करता हूँ, ठीक है। तो इसको हम डेटा को जो है हटा देते हैं और यहाँ पर जो है हम देखिए यूज़र में मैंने उसका नाम, ईमेल और उसकी हॉबीज़ ली है और यहाँ पर रेंडर जो है मैं प्रोफाइल और ये यूज़र डेटा जो है यूज़र भेजता हूँ। तो मुझे यहाँ पे व्यूज़ में क्या बनाना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पे प्रोफाइल डॉट EJS नाम से टेम्पलेट बनानी पड़ेगी। अब वो टेम्पलेट किस तरीके से रहेगी जिसमें मेरा लूप और कंडीशन दोनों आ जाए। तो ये टेम्पलेट जो है मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे बनाऊंगा। तो इस टेम्पलेट को थोड़ा सा आपको सीखना पड़ेगा कि किस तरीके से बनाई जाती है। तो जब भी आप वेरिएबल ले रहे हैं तो वो आपको परसेंटेज फिर इक्वल टू लगाना है और वो वेरिएबल यूज़ करना है। सेम यहाँ पे देखिए ये ब्रैकेट, मतलब ये जो ब्रैकेट है इसको एंगल ब्रैकेट के अंदर परसेंटेज परसेंटेज, फिर ये आपको इक्वल टू तब लेना है जब वेरिएबल है। तो यहाँ पर भी वेरिएबल है, यहाँ पर भी वेरिएबल। यहाँ पे जैसे कोड है तो आपको इक्वल टू नहीं लेना है, ये कोड लिख देना है और फिर ये आपका एस टू टेम्पलेट है, उसके बाद में फिर ये कोड लिखा है आपने यहाँ पे। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख लीजिए, जहाँ पे कोड लिखना है वहाँ पे इक्वल टू साइन नहीं रहेगा और अदरवाइज़ वो इक्वल टू साइन रहेगा। तो ये मेरा कोड है, इसमें क्या होगा वो वेरिएबल्स और जो भी वैल्यूज़ है वो ला लेगा। यहाँ पे देखिए मैंने लूप लगाया हुआ है, फॉर ईच लूप है, ठीक है। तो ये पूरे वेरिएबल्स वहाँ से रिप्लेस कर देगा, मतलब कहाँ से, यहाँ से, ठीक है।
ये देखिए, अब हम इसको आउटपुट देखते हैं। तो इसको मैं जो है रिस्टार्ट कर लेता हूँ और हम आउटपुट देखते हैं तो क्या आएगा। तो ये रूट पे तो ये आ रहा है। अब जैसे ही मैं प्रोफाइल करता हूँ यहाँ पे, देखिए ये बिल्कुल एकदम सही तरीके से आपको एच टी एम एल उसने बना के भेजा, भेजा हुआ है सर्वर ने, जो भी वैल्यूज़ है वो रिप्लेस की हुई है और आपको पूरा जो है उसने स्ट्रक्चर बना के भेजा है। देखिए तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है, अ, टेम्पलेट बना करके यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल ये एम वी सी पैटर्न की तरह ही है। एम वी सी मतलब मॉडल व्यू कंट्रोलर जो पी एच पी और बाकी अदर फ्रेमवर्क्स में यूज़ होता है, सिमिलर टर्म्स में यहाँ पे यूज़ हो रहा है। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, व्यू बना रहे हैं, यानी एम वी सी में से व्यू बना रहे हैं। ये आपको दिख रहा है आपका यहाँ पर ये जो है मेरा व्यू बन रहा है और ये मेरा डेटा है और ये मेरा पूरा लॉजिक है। जब भी मेरा प्रोफाइल पे होगा तो मुझे क्या दिखाना है, ये डेटा दिखाना है और साथ में ये रेंडर करना है, डेटा इसमें डाल के रेंडर करना है। तो बिल्कुल उसी टर्म्स में ये बन रहा है दोस्तों। दोस्तों हम यहाँ पे थोड़ा सा एक कॉम्प्लिकेटेड एग्जांपल देख लेते हैं कि जैसे मेरी कोई वेबसाइट है तो उसका लेआउट कैसा रहेगा, उस लेआउट को मैं EJS टेम्पलेट में किस तरीके से लिखूँगा। तो यहाँ पर हम उसको देखते हैं। तो उसको बनाने के लिए मैंने वेब डॉट जे एस एक फ़ाइल बनाई है और इस वेब डॉट जे एस में मेरा जो सिंपल हेलो वर्ल्ड एप्लीकेशन है वो इस तरीके से है। यदि मैं इसको यहाँ पर node web dot J S करूँ तो ये कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर नज़र आएगा। ये कुछ इस तरीके से आपको ये नज़र आ रहा है। देखिए हेलो वर्ल्ड, ठीक है, एक सिंपल हमारा जो हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम है। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर जो है मैं एक लेआउट बनाता हूँ और उस लेआउट को वेबसाइट के लिए यूज़ करता हूँ। तो जैसे मान लीजिए मेरे, अ, वेबसाइट में, अ, अबाउट पेज है, होम पेज है, कॉन्टैक्ट पेज है, तो सबके लिए मैं यहाँ पे व्यूज़ बनाता हूँ। तो मान लीजिए मेरा अबाउट है, तो अबाउट में मैं ये अबाउट अस डाल रहा हूँ और एक मिशन स्टेटमेंट जो है एक वेरिएबल मैं, अ, वहाँ से इसको ले लूँगा। उसी प्रकार से कॉन्टैक्ट में मैं क्या कर रहा हूँ, कॉन्टैक्ट अस लिया है और यहाँ पर मैंने ईमेल और फ़ोन नंबर वहाँ से वेरिएबल से मैं कलेक्ट कर लूँगा। उसी प्रकार से होम में यदि देखें तो होम में मैंने बोला है वेलकम टू माय वेबसाइट और यहाँ पे मैसेज, फीचर्ड प्रोडक्ट और ये लूप बना करके मैंने जो भी प्रोडक्ट्स है वो यहाँ पे ले लिए। अब दोस्तों ये लेआउट कैसा रहेगा, लेआउट यानी वेबसाइट का यदि हम देखें तो क्या होता है दोस्तों, उसमें आपको हेडर होता है, फुटर होता है, नेव बार होती है और उसका बॉडी होता है।
ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो है मैं जैसे कॉन्टैक्ट पे जाऊँगा तो मुझे कॉन्टैक्ट दिखना चाहिए, बट साथ साथ में मुझे नेवबार और फुटर भी दिखना चाहिए। आ रही बात समझ में? तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर अबाउट में जा रहा हूँ तो मैं सिर्फ अबाउट के बारे में लिख रहा हूँ। क्या यहाँ मैंने नेवबार और फुटर के बारे में कुछ बताया है क्या? नहीं। तो मैं इसको क्या करूँगा, एक कॉमन लेआउट बनाऊँगा, ठीक है, एक लेआउट फाइल बनाऊंगा और उस लेआउट फाइल में सारा कुछ मैं यहाँ पे लिखूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक लेआउट डॉट EJS फाइल बनाई है। अब इसमें हम दोस्तों क्या करेंगे कि सारा हम लेआउट बनाते हैं और वही लेआउट जो है हम सारे वेबसाइट के लिए यूज़ करेंगे। तो लेआउट दोस्तों मेरा किस तरीके से रहेगा, ये लेआउट मैं कुछ इस तरीके से बना लूँगा जिसमें कि मेरा ये डॉक्यूमेंट है। उसके बाद इसको हटा देता हूँ मैं, इसको बाद में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये लेआउट है मेरा, ठीक है। ये मेरा टाइटल आ गया माय वेबसाइट, ठीक है। उसके बाद में आ, मैंने यहाँ पे होम, अबाउट और कॉन्टैक्ट तीन ये नेव बार बनाई है। उसके बाद यहाँ पर मैंने मेन लिया है और मेन में क्या लिया हुआ है, बॉडी, ठीक है। और ये मेरा फुटर है। अब मैं ये क्या चाहता हूँ कि जो भी मैं यहाँ पर जैसे मैंने कॉन्टैक्ट, अबाउट और होम जो भी डाला है वो यहाँ पे आ जाना चाहिए और ये मेरा सबके लिए कॉमन रहना चाहिए। तो इसलिए मैं लेआउट तैयार कर रहा हूँ दोस्तों, अदरवाइज नहीं तो क्या करना पड़ेगा, मुझे सब में ये नेव बार, फुटर ये सब डालना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेआउट की हेल्प से ये सारा जो कॉमन स्ट्रक्चर है वो लेआउट में डाल रहे हैं और जो भी चेंजेस है वो हम बॉडी में डाल रहे हैं। तो इसको यूज़ करने के लिए दोस्तों आपको एक पैकेज की ज़रूरत पड़ती है, तो उस पैकेज को हम यहाँ पर इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है। उस पैकेज का जो नाम है Express EJS लेआउट, तो उसको हम यहाँ पे इंस्टॉल कर लेंगे। तो मैं उसको npm इंस्टॉल से वो पैकेज जो है इंस्टॉल कर लेता हूँ दोस्तों। तो ये पैकेज मेरे पास अब आ गया है, इसको मैं यहाँ पे रिक्वायर कर लूँगा, ठीक है। रिक्वायर करने के बाद में यहाँ पे मैं इस पैकेज को रिक्वायर कर लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। ये मैंने रिक्वायर कर लिया और मेरी EJS इंजन जो है मैंने यहाँ पर सेट कर दी है, EJS, EJS इंजन मैंने यहाँ पे सेट करी हुई है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है मैं थोड़ा सा चेंजेस करूँगा, मतलब इसके अंदर जैसे मैंने आपको देखिए होम में मैंने क्या-क्या बनाया हुआ है, मैसेज मेरा एक वेरिएबल है, ठीक है। उसके बाद में मेरा ये फीचर्ड प्रोडक्ट है, ये सारे वेरिएबल्स हैं। तो मैं यहाँ पर वो बना लेता हूँ ताकि मेरे मुझे वो वेरिएबल्स वहाँ पर मिले। तो यहाँ पर होम में मैं क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ पे मैं पूरा मेरा जो रेंडर ऑब्जेक्ट है उसको मैं तैयार कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं किस तरीके से उसको तैयार करता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसको हटा दूंगा होम वर्ल्ड को, और यहाँ पे मैं इस तरीके से लेता हूँ, ठीक है। अब मैं इसके अंदर जो भी मेरा वेरिएबल्स है वो सारे मैं यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ। तो मेरे वेरिएबल्स क्या क्या है दोस्तों, यहाँ पे टाइटल, मैसेज, फीचर्ड प्रोडक्ट, ये सारे मेरे वेरिएबल्स हैं, ठीक है। अब मैं इसको चेक करता हूँ ये मुझे किस तरीके से दिख पड़ता है। Node web dot J S, कुछ प्रॉब्लम हुआ है, हाँ ठीक है, अब ये ठीक हो गया। अब इसको हम रन करते हैं, ठीक है। अब ये हमें किस तरीके से दिख पड़ता है देखते हैं। देखिए, welcome to my website, welcome to our website और featured product X Y Z जो भी हमने दिया हुआ था वो सारा कुछ हमें यहाँ पे दिखाई पड़ने लग गया। वो किसकी मदद से हमें दिख रहा है, क्योंकि हमने रेंडर होम बोला है और होम में हमने क्या दिया हुआ है, ये सारा वेलकम टू माय वेबसाइट, फिर मैसेज और वो सारे वेरिएबल्स वहाँ से उठा रहा है। ये जस्ट अभी हमने देखा पहले भी। अब मैं क्या करता हूँ दोस्तों, इसको ये welcome to my website, but ये आप देखिए यहाँ पर मुझे ना तो नेवबार दिख रही है ना तो फुटर दिख रहा है, ठीक है। तो उसको भी मुझे सेट करना है। तो यहाँ पर मैं उसको सेट कैसे करूँगा, मेरे वेब डॉट जेएस में इसको तो मैंने यूज़ कर लिया, इसको मैंने कहीं पर भी नहीं बताया। देखिए, तो इसको मुझे बताने के लिए यहाँ पर क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं इसको यहाँ पर बताता हूँ यूज़। जैसे ही मैं इसको बताता हूँ यूज़, यहाँ पे मैं रिस्टार्ट करता हूँ। अब हम देखते क्या होता है। अब देखिए मुझे होम अबाउट कॉन्टैक्ट भी मिलना चालू हो गया। ये मेरा पूरा लेआउट और यहाँ पे ये फुटर और जो बीच का जो बॉडी है वो ये है, इतना। आ रही बात समझे। तो इस तरीके से मैंने क्या किया दोस्तों, यहाँ पर विद द हेल्प ऑफ ये पैकेज से मैंने एक ले, कॉमन लेआउट बनाया, ठीक है। और उस लेआउट में मैंने हेडर और फुटर डाल दिया और बॉडी को इस तरीके से आपको हाइफन दे के बॉडी देना है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने दे दिया। अब हम, अब हम इसको देखते हैं अबाउट को। तो अबाउट में मुझे क्या मिलेगा दोस्तों, देखिए अबाउट हमें कुछ नहीं मिल रहा है क्योंकि मैंने अभी कुछ अबाउट में कुछ डाला ही नहीं है, यानी अबाउट का मैंने सेट ही नहीं किया हुआ है। तो यहाँ पर मैं अबाउट को सेट कर लेता हूँ दोस्तों। तो किस तरीके से मेरा अबाउट यहाँ पे दिखेगा, सेम पैटर्न में यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसको हम बोल देंगे अबाउट, ठीक है। और इसका जो हम ये वाला ऑब्जेक्ट है इसको चेंज कर देंगे और यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, रेंडर अबाउट, ठीक है। और यहाँ पर जो मैं है जो भी मैंने वेरिएबल्स यूज़ किए मैं यहाँ पे उसको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं उसको किस तरीके से बता रहा हूँ, ये वेरिएबल्स मैंने यूज़ किए। इसको रिस्टार्ट करते हैं दोस्तों, ठीक है। अब चेक करते हैं तो आपको ये किस तरीके से दिखाई पड़ता है। देखिए ये अबाउट अस, ये होम तो हमारा रेडी है, ये अबाउट। अब कॉन्टैक्ट मुझे बनाना पड़ेगा तो कॉन्टैक्ट को भी हम यहाँ पे बना लेते हैं दोस्तों। तो कॉन्टैक्ट को किस तरीके से बनाएंगे, ये कॉन्टैक्ट आ जाएगा मेरा यहाँ पे, और यहाँ पे मैं क्या बताऊँगा, कॉन्टैक्ट। आपको ये देखना है कि करस्पॉन्डिंग व्यूज़ में आपने वो कॉन्टैक्ट बनाया है क्या, तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट बनाना है। और मेरा लेआउट कहाँ से आ रहा है दोस्तों, मेरा लेआउट यहाँ से उसने बाय डिफ़ॉल्ट ले लिया, ठीक है। तो ये इस तरीके से मेरा यहाँ पे लेआउट आ रहा है। तो अब कॉन्टैक्ट को मैं ईमेल और फ़ोन नंबर और ये दिया हुआ है मैंने, तो उसको मैं सेट कर लेता हूँ यहाँ पर। तो कॉन्टैक्ट का जो है ये डिटेल हम हटा करके नया जो भी मैंने वेरिएबल्स डाले हैं वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो इस तरीके से ये मैं यहाँ पे डालता हूँ और इसको वापस से हम अब रिस्टार्ट कर लेंगे सर्वर को और चेक करेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या यहाँ पे दिख रहा है, आपको कॉन्टैक्ट अस भी दिखाई पड़ रहा है। तो दोस्तों ये था एक लेआउट में किस तरीके से हम काम करेंगे और सारा एक लेआउट बना करके हम उसमें डिफरेंट डिफरेंट जो पेज के कंटेंट है वो हम शो कर सकते हैं। आप इसको और भी अच्छा यदि आप बूटस्ट्रैप यूज़ करना चाहते हैं तो बूटस्ट्रैप अब आप यूज़ करना चाहते हैं तो इसको जो है आप आ, ये बूटस्ट्रैप का सीडीएन लिंक आप इसको कॉपी कर सकते हैं इसके लेआउट में, ठीक है। तो इसका जो लेआउट है मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे इसके हेड में मैं ये बूटस्ट्रैप का जो सीडीएन लिंक है उसको कॉपी कर देता हूँ। इसको हम लोग वापस से रिस्टार्ट कर लेते हैं और चालू करते हैं। अब देखते हैं तो ये आपको देखिए थोड़ा सा बूटस्ट्रैप इसमें जो आपका बूटस्ट्रैप framework है वो लग गया है और अकॉर्डिंगली वो देखिए आपको किस तरीके से अब दिखा रहा है। तो दोस्तों ये था लेआउट का आ, किस तरीके से हम यूज़ करेंगे। दोस्तों यहाँ पर अब हम ये देखेंगे कि जैसे डिफरेंट डिफरेंट लेआउट्स को कैसे हम यूज़ करेंगे। जैसे अभी आपने देखा कि ये कॉमन लेआउट थी, यानी ये मेरा यहाँ पर वेबसाइट चल रहा है तो सबके लिए कॉमन है। अब जब भी कोई हम एप्लीकेशन बनाते हैं तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट यूज़र्स होते हैं, जैसे एडमिन यूज़र है या फिर कोई अदर यूज़र है, तो उसकी लेआउट फिर चेंज हो जाती है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एडमिन यूज़र है, वो लॉगिन करता है तो ये लेआउट उसकी चेंज हो जाएगी। तो रोल बेस्ड लेआउट रहती है दोस्तों, तो वो कैसे हम यहाँ पर बनाएंगे उसको देखते हैं। तो मान लीजिए कि मेरा एडमिन है तो मैं उसके लिए एक एडमिन लेआउट तैयार करता हूँ। तो यहाँ पर मैं उसका नाम देता हूँ एडमिन डॉट EJS, ठीक है। और उसमें जो है कुछ इस तरीके से मैं लेआउट बनाता हूँ दोस्तों। यहाँ पर आप समझ लीजिए कि कुछ इस तरीके से मेरे पास लेआउट बनेगी एडमिन की। तो मैंने यहाँ पे अभी यहाँ पे मैं यहाँ कंटेंट यहाँ पे इस तरीके से हेलो एडमिन कर देता हूँ ताकि हमें पता चले, ठीक है। और उसके बाद इसका जो नेविगेशन एडमिन का जो भी रहेगा वो उस हिसाब से हम कर लेंगे। तो अभी क्या किया मैंने, एडमिन डॉट EJS से इसको बना लिया। अब ये क्या हो रहा है दोस्तों, अभी मेरा ये जो है कॉमन यदि देखें यहाँ पर हम, तो ये मेरा पब्लिक यानी जो मेरा ये वाला लेआउट है इसी को ले रहा है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ दोस्तों, एक Middleware लिखता हूँ और उस Middleware में सबसे पहले जो है यूज़र कौन सा है उसको चेक करता हूँ। तो Middleware मैंने आपको ऑलरेडी बनाना बता दिया है, मैं फिर से यहाँ पे एक बार आपको Middleware बताता हूँ दोस्तों कि Middleware मैं कैसे यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर जो है मैं एक Middleware लिखता हूँ। यहाँ पे देखिए ऐप डॉट यूज़, मैं कस्टम रोल अभी डिफ़ॉल्ट में एडमिन लिखता हूँ। यहाँ पे एक्चुअली अपना जो रिक्वेस्ट से हमें चेक करके पता करना है कि रिक्वेस्ट में जो रोल है वो क्या है, उस हिसाब से यहाँ पे अभी मैंने हार्ड कोड यहाँ पे एडमिन किया हुआ है। यहाँ पर फिर मैं बोलता हूँ role equal to equal to admin है, तो यहाँ पर रिस रिस्पॉन्स में के अंदर लोकल्स में मैं एडमिन को लेआउट वेरिएबल सेट कर रहा हूँ इक्वल टू एडमिन। यदि आप इसको मैं यहाँ पर दोस्तों हम कंसोल डॉट लॉग लगा के चेक करते हैं कि क्या आता है। तो यहाँ मैं वापस से सर्वर को जो है स्टार्ट कर देता हूँ और यहाँ से मैं कुछ रिक्वेस्ट भेजने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। ये देखिए ये सीधा एडमिन पे जाके सेट हो रहा है। अब देखिए पहले क्या था दोस्तों, यहाँ पे कुछ भी नहीं था मतलब इन स्टार्टिंग में, और फिर सेकंड वाले कंसोल में देखिए यहाँ पर उसने एडमिन से लेआउट में एडमिन सेट कर दिया है। जैसे ही वो लेआउट में एडमिन सेट हो जाता है तो ये क्या है दोस्तों, ये रेस्ट लोकल क्या करता है, ये व्यू को जितने भी ये आपने वेरिएबल सेट किए वो यहाँ पे वेरिएबल्स उसको दे रहा है। तो वो वेरिएबल से उसको क्या पता चल रहा है, एडमिन लेआउट है, इसीलिए वो आपको यहाँ पे एडमिन दिखा था। अभी आप देखिए यहाँ पे एडमिन दिख रहा है, है ना। तो इस तरीके से आप जो भी यहाँ पर आपका यूज़र है उस हिसाब से आप इसमें लेआउट सेट करिए, ठीक है। और जैसे यहाँ पर मेरा लेआउट कुछ भी नहीं है तो मैं इसको एल्स में इसको कुछ भी नहीं करूँगा, मतलब इसको हटा देता हूँ, तो वो मेरा जो डिफ़ॉल्ट, और यहाँ पर मैं पब्लिक कर देता हूँ यूज़र। तो अब देखिए क्या होता है, इसको हम रिस्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, मेरा वापस जो था वही आ गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है लेआउट, जो डिफ़ॉल्ट लेआउट थी वही चल रही है, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से मैंने यहाँ पे एक ये जो है एक Middleware यूज़ किया हुआ है। Middleware लिखने का तरीका क्या है दोस्तों, रिक्वेस्ट, रिस्पॉन्स और नेक्स्ट। Middleware मैंने आपको पहले ही बताया, एक पाइप, एक एक रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट जब चल रही है उसके बीच में मैं कुछ चेक कर रहा हूँ, ठीक है। वो चेक होने के बाद वो आगे बढ़ता है, तो आगे के लिए हमें नेक्स्ट लिखना पड़ता है। यहाँ पे देखिए हमने नेक्स्ट लिखा हुआ है, तो जो भी रिक्वेस्ट आ रही है उस रिक्वेस्ट को चेक कर रहा है, चेक करके फिर वो आगे बढ़ा दे रहा है, और उसमें जो भी चेंजेस करना है रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स में वो चेंज। यहाँ पे हमने रिस्पॉन्स चेंज किया, रिस्पॉन्स में हमने एडमिन डाला हुआ है, तो ये ये मैंने हार्ड कोडिंग रोल लिख, हार्ड कोड करके किया हुआ है। एक्चुअली में तो ये हमें रिक्वेस्ट से लेना पड़ेगा। तो आपने देखा यहाँ पे किस तरीके से वो एडमिन में चला जाता है। मैं वापस यहाँ पे एडमिन करता हूँ तो ये एडमिन में चला जाएगा। इसको हम रिस्टार्ट करते हैं। देखिए वो वाली जो पुरानी लेआउट थी वो गायब हो गई और एक नई लेआउट चालू हो गई। तो दोस्तों इस तरीके से आप complicated layout with the help of role base आप कर सकते हैं।
दोस्तों ये था मेरा node js का क्रैश कोर्स। होप आपको ये जो है वीडियो पसंद आया होगा। तो आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आपके जो भी कमेंट्स हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। आपके कमेंट से मुझे हेल्प मिलती है और एक अच्छा वीडियो बनाने के लिए। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।